हेलो दोस्तों, stock analysis में आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में Kritika wires limited share के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि एक बहुत ही छोटा सा पेनी स्टॉक है और ये पेनी स्टॉक के अंदर एक अच्छा खासा तेजी भी देखने को मिला था। अगर हम नीचे के लेवल से बात करें, स्टॉक में जो रैली हुआ था यहाँ पर लगभग 300 परसेंट के आसपास रैली हुआ था और इसी रैली के अंदर दोस्तों आप देखिएगा 263 परसेंट का रिटर्न बना के दिया था और टॉप लेवल से स्टॉक के अंदर मेजर करेक्शन भी देखने को मिला था। और यहाँ पर गिरावट की साइज अगर देखोगे दोस्तों 50 परसेंट के आसपास स्टॉक के अंदर गिरावट हुआ था और यहाँ पर एक बटन लेवल फॉर्मेशन हुआ, जो कि एक अच्छी खासी सपोर्ट के आसपास स्टॉक के अंदर आपको रिवर्सल देखने को मिलेगा। और इसी रिवर्सल के अंदर अगर आप देखिएगा 20 परसेंट के अराउंड इसमें तेजी हो चुका है। तो आज के वीडियो में दोस्तों डिस्कस करेंगे अभी के टाइम पे क्या इस स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, जो कि हाई रिस्क penny stock है। और ये penny stock में जो 20 परसेंट इसमें तेजी हुआ है और 20 परसेंट के बाद स्टॉक के अंदर क्या इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और आगे चलकर दोस्तों स्टॉक क्या मल्टीबैगर हो सकता है। तो आज की इसी वीडियो में दोस्तों स्टॉक के बारे में फुल डिटेल्स में देखेंगे और उसके बाद लेवल्स एंड target आपको बताएंगे। तो वीडियो को दोस्तों बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखते रहें। और उसी के साथ एक रिक्वेस्ट है, अगर ये चैनल पर आप फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो प्लीज़ ये चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस करके ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कर लीजिएगा। तो फिलहाल आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पर ऑल टाइम पे कुल मिलाकर यहाँ पर एट्टी परसेंट का रिटर्न दिया है और एक महीने के अंदर आप देखिएगा जो हाल ही में प्राइस सेक्शन इसमें हुआ है थर्टी परसेंट का गिरावट अभी भी देखने को मिलेगा। और उसके बाद पिछले पाँच दिन में स्टॉक के अंदर एटीन परसेंट का तेजी हुआ है। और आज के दिन की अगर बात करें दोस्तों, स्टॉक के अंदर काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइल आपको देखने को मिलेगा। अपर सर्किट पहले लगा था, फिर उसके बाद यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा डाउनफॉल हुआ, फिर डाउनफॉल हुआ, बीच बीच में दोस्तों यहाँ पर स्टॉक के अंदर काफ़ी बड़ा खरीदारी हुआ है। तो अभी के टाइम पर अगर बात करें दोस्तों, स्टॉक तो अच्छा है, यहाँ पर आपको दिखा देते हैं। तो चलिए दोस्तों आ चुके हैं, यहाँ पर आप देखिएगा कंपनी जो है स्टील वायर और गैल्वनाइज्ड वायर का मैन्युफैक्चरिंग करती है, जो कि ज़्यादातर इनका जो बिजनेस है स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के साथ मिला हुआ है। और यहाँ पर पावर ग्रिड कॉरपोरेशन आप देखोगे यहाँ पर इनके साथ एक कंपनी मिलकर काम कर रहा है। यहाँ पर कंपनी के की पॉइंट कुछ आप देखोगे, कंपनी का जो प्रोडक्टिविटी है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा माइल्ड स्टील वायर और उसके बाद जी आई स्टील वायर और उसके बाद गैल्वानाइज्ड स्टैंड फॉर अर्थिंग, उसके बाद S C S R core wire, S C S R core wire. तो बहुत सारे वायर का कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करती है, cotton baling wire, indented P C wire, फिर उसके बाद स्पायरिंग स्टील वायर, बहुत सारे वायर जो है कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करता है। और उसके अलावा आप देखिएगा अम्ब्रेला रिब वायर, अम्ब्रेला का अंदर जो वायर यूजेस होता है उसका भी एक कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करता है। फिर उसके बाद रोलिंग शटर वायर का भी मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है। तो कुल मिलाकर कंपनी का जो बिजनेस है यहाँ पर आपको अच्छा देखने को मिलेगा। और बात करें दोस्तों यहाँ पर प्रोडक्ट एप्लीकेशन की, तो बहुत सारे सेक्टर के अंदर इनका प्रोडक्ट यूजेस होता है।
तो
इसके अंदर आपको पहला जो है दोस्तों टर्न की बिजनेस है, यहाँ पर आप देखिएगा transmission transmission and distribution, cable conductor manufacturing, general engineering purposes, textile industry, और उसके बाद हाउसिंग एंड इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, ये सब के लिए कंपनी का जो प्रोडक्ट है यूजेस होता है। और उसके अलावा भी कंपनी का जो प्रोडक्ट है ये रेलवे के अंदर भी यूजेस होता है। और कंपनी का मैन्युफैक्चरिंग प्लांट आप देख सकते हैं और कितना क्वांटिटी में इनका प्रोडक्शन होता है, sixty six thousand two hundred metric ton per annum दोस्तों। तो और क्लाइंट की अगर बात करें, बहुत ही बड़े बड़े क्लाइंट है, Tata project limited, Kalpataru power transmission limited और उसके अलावा स्टेरलाइट टेक, बाजाज इलेक्ट्रॉनिक्स और उसके अलावा गोदरेज पावर ग्रिड हो गया, वोल्टास हो गया, लुमिनस हो गया। तो बहुत ही बड़े बड़े कंपनी जो है इनके क्लाइंट बेस में आपको देखने को मिलेंगे। तो ओवरऑल दोस्तों यहाँ पर कंपनी का बिजनेस जो है अच्छा देखने को मिलेगा। तो उसके बाद यहाँ पर दोस्तों मार्केट वैल्यूएशन की अगर बात करें, सबसे बड़ा दिक्कत यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, बहुत ही छोटा सा पेनी स्टॉक है, 224 करोड़ का मार्केट वैल्यूएशन है।
करे।
और ऐसे पेनी स्टॉक के अंदर इजीली मैनिपुलेशन आपको देखने को मिलता है, जो कि ऑपरेटर की अगर हम बात करें, ऑपरेटर हाईली यहाँ पर एक्टिवेटेड रहते हैं, बीच बीच में यहाँ पर स्टॉक को ऊपर लेकर जाते हैं फिर नीचे गिराते हैं, जो कि पहले आपको सिनेरियो देखने को मिल चुका था। तो इसके चलते तो आप देखिएगा 52 के अंदर क्या से क्या हुआ था, सिक्स रुपये की प्राइस रेंज से यहाँ पर सिक्स फोर्टी थ्री तक जा चुका है। और स्टॉक का भी अभी का टाइम पे 55 पे है। और इंडस्ट्री का भी आप देखिएगा कहाँ पर है, इंडस्ट्री का भी यहाँ पर 17, यानी कि स्टॉक थोड़ा सा अभी के टाइम पे अगर बात करें, इतना बड़ा गिरावट होने के बावजूद भी स्टॉक का भी थोड़ा सा ओवर वैल्यूड में जा चुका है, थोड़ा सा एक्सपेंसिव हो चुका है प्राइस वाइज अगर देखें। और रिजर्व मनी कंपनी के पास अच्छा खासा पड़ा हुआ है 51 करोड़ का। और उसके अलावा और पैरामीटर आप देखोगे, यहाँ पर डेट की अगर बात करें दोस्तों, डेट यहाँ पर 21 करोड़ का है और R C R company का पॉजिटिव है। तो कुल मिलाकर यहाँ पर कंपनी अच्छा है। और उसके अलावा यहाँ पर कंपनी का जो डिविडेंड यील्ड है पॉइंट फोर जीरो पे आपको देखने को मिलेगा। बहुत ही छोटा सा पेनी स्टॉक है, तो कुछ डिविडेंड निकाल कर दे रहा है। और यहाँ पर ग्राफ वाइज आप देखोगे दोस्तों, कंपनी का जो चार्ट है टू हंड्रेड डे और फिफ्टी डे मूविंग एवरेज के साथ आप देखिएगा, यहाँ पर एक बहुत ही शानदार ट्रेंड आपको देखने को मिलेगा। तो बीच में दोस्तों यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा स्विंग हुआ था जो कि सस्टेन नहीं हुआ। यहाँ पर ऑपरेटर एक्टिवेटेड थे, जो कि कुल मिलाकर यहाँ पर ऑपरेटर निकल चुके हैं, फिर से एक्टिवेट हुए हैं और इसके चलते यहाँ पर तेज़ी हो रहा है। तो आगे चलकर दोस्तों स्टॉक का अंदर थोड़ा बहुत तो मोमेंटम होगा, जो कि शॉर्ट टर्म में स्टॉक का प्राइस थर्टी की रेंज तक जा सकता है। और आपको बता दो दोस्तों, इन्वेस्टमेंट करता हो लॉन्ग टर्म के लिए तो ये स्टॉक आपके लिए अच्छा हो सकता है।
अगर आप
शॉर्ट टर्म के लिए स्टॉक के अंदर गिरावट हो सकता है और ऊपर नीचे हो सकता है। और यहाँ पर आप कंपनी का सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ देखिएगा क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस में, यहाँ पर भी आपको पॉजिटिव में देखने को मिलेगा। कंपनी का सेल्स आपको अच्छा खासा देखने को मिलेगा, लेकिन एक दिक्कत है यहाँ पर ओपीएम के मामले में बहुत ही छोटा सा है, सिर्फ दो परसेंट ढाई परसेंट और बीच में थोड़ा सा हाई हुआ था सेवन परसेंट यहाँ पर। तो ओपीएम के मामले में थोड़ा सा आपको नेगेटिविटी देखने को मिलेगा, लेकिन कंपनी प्रॉफिट में है, अच्छी बात है दोस्तों। यहाँ पर दो करोड़ वन करोड़ के आसपास यहाँ पर प्रॉफिट कर रहा है। और उसके बाद यहाँ पर ईयर ऑन ईयर बेसिस में अगर देखा जाए तो यहाँ पर कंपनी का सेल्स जो है इंक्रीजमेंट हुआ है। पहले देखिए 2011 की अगर बात करें, यहाँ पर 35 था, फिर 77, तो बीच में यहाँ पर कुछ फाइनेंशियल ईयर आप देखिएगा यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा। और 18 से अगर देखोगे 255, 274, फिर उसके बाद अभी के टाइम पे पिछले साल से बहुत ही शानदार जंप किया है, लगभग दोगुना यहाँ पर कंपनी का सेल्स जनरेट हुआ है। और नेट प्रॉफिट की अगर बात करें तो पहले से आप देख सकते हैं पिछले साल से बहुत ही शानदार तेजी इसमें हुआ है।
और उसके अलावा यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर बात की जाए तो स्क्रीनर डॉट इन पे यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। तो चलते हैं मनी कंट्रोल के वेबसाइट के ऊपर, तो वहाँ पर आपको दिखा देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखिएगा शेयर होल्डिंग पैटर्न पे प्रमोटर के पास बहुत ही शानदार होल्डिंग है, seventy two point eight nine, लगभग सेवेंटी थ्री परसेंट का होल्डिंग है। और पब्लिक की अगर बात करें ट्वेंटी सेवन है। तो यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न पे कंपनी अच्छा है और काफ़ी सालों से आपको स्टेबल ही देखने को मिलेगा, देख लीजिए। तो ओवरऑल दोस्तों कंपनी का अगर बात करें यहाँ पर ओके ओके टाइप का यहाँ पर कंपनी स्टेटस है देखने को मिल रहा है।
जो
यहाँ पर भी आपको सेल्स और प्रॉफिट में अभी के टाइम पे पॉजिटिव में जाता हुआ देखने को मिलेगा। तो उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आज के दिन की अगर बात करें वॉल्यूम के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। तो वॉल्यूम में आज के दिन पे बहुत ही शानदार तेजी हुआ है और लगातार आपको कंसिस्टेंसी ग्रोथ करता हुआ देखने को मिलेगा। तो यानी कि यहाँ पर वॉल्यूम अगर इंक्रीजमेंट होता है तो आप मान के चलिए आगे आने वाले कुछ ट्रेडिंग सेशन में भी इसमें तेजी हो सकता है। यहाँ पर दोस्तों कुछ गारंटी नहीं है यहाँ पर, क्योंकि अगर आपको बताएं यहाँ पर आप देखोगे हाईली एक ऑपरेटर ड्रिवन स्टॉक है, कुछ भी हो सकता है, आगे चलकर इसमें फिर से गिरावट भी हो सकता है। लेकिन मैं आपको बता दूं दोस्तों ऐसे पेनी स्टॉक के अंदर आपको बहुत ही छोटा सा क्वांटिटी इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, खास करके जो स्टॉक के अंदर ऑपरेटर एक्टिवेटेड हो। और आगे चलकर दोस्तों स्टॉक का प्राइस जो है एक अच्छा खासा तेजी के साथ ऊपर जा सकता है, लेकिन उसके लिए थोड़ा सा टाइम चाहिए। और ऑपरेटर अगर ऐसे ही एक्टिवेटेड रहें तो फिर से उसी रेंज का भी टारगेट देखने को मिल सकता है बहुत ही जल्द। और यहाँ पर R one, R two, R three यानी कि रेजिस्टेंस लेवल की अगर बात करें तो इसके ऊपर आप फोकस कर सकते हैं और सपोर्ट लेवल दोस्तों यहाँ पर सब देख सकते हैं। तो ओवरऑल दोस्तों आपको बता दूं स्टॉक जो है एक ओके ओके टाइप का कंपनी है, एक एवरेज टाइप का कंपनी है और आपको ऐसे स्टॉक के अंदर हमेशा एक छोटा सा क्वांटिटी इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। तो यहाँ पर जो स्पाइक हुआ था काफ़ी ज़्यादा गिरावट हो चुका है और यहाँ से जो स्पाइक हो रहा है तो लगभग इसके आधे की प्राइस तक तो स्टॉक का जो मोमेंटम है वो जा सकता है। तो इसके चलते आप टारगेट लेके चलिए थर्टी का रेंज, लेकिन उसके पे उसके बाद दोस्तों इसमें आप इन्वेस्टमेंट मत करें। अगर आपका लॉन्ग टर्म के होराइजन है फिर से आप वेट करें, स्टॉक का जो रेंज है यहाँ पर अगर मिलता है, अगर आप देखिएगा ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी टू के बीच में अगर मिलता है तो फिर आप लॉन्ग टर्म के लिए इसमें खरीदारी बना सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं ये वीडियो सिर्फ आपके एजुकेशनल पर्पजेज़ के लिए थे। तो कोई भी एक्टिविटी करने से पहले आप भी अपने तरफ से अच्छे से एनालिसिस कर लीजिए और आपके फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट कर लीजिए। तो मिलते हैं और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।